बिहार की सियासाब के लिए बेहत एहम दिन है चार साल के बाद बिहार की सत्ता में बीजेपी की वापसी हुई है नितीश कुमार की चार साल के बाद बीजेपी में घर वापसी हुई है और ऐसे में नितीश के नेत्रत्व में बनी जेडियू बीजेपी की ये नई सरकार जिस विधान सभा में उन्हें बहुमत साबित करना है फ्लो टेस्ट है सुभा 11 बजे ये परीक्षन होने जा रहा है नितीश की घर वापसी हुई है और अपसे देड़ घंटे बाद ये बहुमत परीक्षन होगा आज बिहार में नितीश बीजेपी सरकार के बहुमत का टेस्ट है बीजेपी के साथ मिलकर नितीश ने सरकार बनाई है सुभा 11 बजे विधान सभा में बहुमत परीक्षन होने जा रहा है विशेश सत्र बुलाय गया है विधान मंडल का बीजेपी और नितीश के पाले में कुल 132 विधायक है जो की 122 जो की जादू यांकड़ा है मेजॉरि परीक्षन के बाद मंत्रियों का शपट ग्रहन होगा नितीश कुमार का जो क्याबिनिट है उसका शपट ग्रहन होगा यानि बहुमत परीक्षन जो की 11 बजे है उसके बाद अगर बहुमत साबित कर देते हैं तो मंत्रियों का शपट ग्रहन भी आज ही होने जा रहा है तो नजर रहेगी विधान सभा की कारिवाही पर फिर से रुक करते हैं रोमाना का. इस बहुमत के टेस्ट में कोई अडंगा डाला जाए. फिलार आपको बिहार लिये चलते हैं एबिपी न्यू समबादाता अंकित गुपता की एक रिपोर्ट आपको दिखाते हैं. बिहार में इस वक्त किस तरीके से सियासी तस्वीर पल पल बदल रही है. जरा ये देखिए. बिहार की राजनतिक उठाप उठल के बीच में नितीश कुमार एक बार फिर से मुक्ष्मंती पत की शपत ले चुके हैं. लेकिन आज का दिन महतपूर्ण है वो इस वज़े से क्योंकि आज बिहार की विधान सभा में होना है फ्लोर टेस्ट यानि की नितीश सरकार को ये यानि कि बीजेपी और जेडियू का जो गटबंधन है उसका दावा है कि उसके पास में 132 से जादा विधायकों का समर्थन है वहीं बात की जाए आरजेडी की और कॉंग्रेस की तो उनका ये कहना है कि उनके पास में कई जेडियू के विधायक ऐसे हैं जो नाराज है जेडियू के से यानि कि नितीश के इस कदम से लिहादा वो समर्थन कर सकते हैं आरजेडी और कॉंग्रेस के गटबंधन का हाला कि सबके बीच में आरजेडी यारूप लगा रही है कि नितीश कुमार ने अपने कई विधायकों को बंधक बना कर रखा हुआ है लेकिन जेडियू का ये कहना है कि ये काम आरजेडी करती है जेडियू में इस तरीके से नहीं होता है लेकिन इस सब के बीच में सभी की निगायटी की हुई है सुभा 11 बजे यहां पर यानि कि बिहार विधान सभा में होगा जो फ्लोर टेस्ट यानि कि नितीश कुमार को बहुमा साबित करना होगा और वो इस वज़े से भी महतपूर है जो कि इसके बाद में जो आरजेडी और करार किया था उसकी वज़ा ये थी कि बिहार के हित्तों के लिए काम कहा जाए ना कि ब्रश्टाचार को समस्थन करने की तो देखिए कुल मिलाकर फिलहाल जो आक्रे हैं उन्हीं देखकर ऐसा लगता नहीं कि कि किसी भी तरीके की कोई भी मुश्किल नितीश कुमार को पाचीत में ये कहा कि आप आज को भूल जाएए 2020 में भी एंडिय के बिहार में सीम उमीदवार नितीश कुमार ही होंगे बिहार में एक मशूर कहावत है डगरा का बैगन होना यानि कि थाली का वो बैगन जो कभी सरक कर इधर और कभी सरक कर उधर हो जाता है फिलहाल नितीश कुमार की हालत वैसी हमारे साथ बिजेपी के राश्ट्रिय प्रवक्ता शेहनवाज हुसेन है ये बताईए कि थाली के बैगन को अपनी तरफ करने के लिए थाली पर कितना दबाव डाला गया है नितीश कुमार थाली के बैगन नहीं है नितीश कुमार बिहार के लोगों के माथे के ताज है वो बिहार के ताज पर लगे हुए हीरा हैं और उनकी साफ सुत्री छवी है नितिश कुमार जी बेदाग नेता है ये सही है राजनीत में 17 साल हमारे साथ रहे है तो फिर डिन ने क्यों चेक किया गया नहीं ताज उनके सर पर था और है और आगे भी रहेगा क्योंकि नितिश कुमार जी का कई मुद्दों पर एक दल में विक्तियों का मतवेद होता है और हम तो अलग-अलग दल थे अलग-अलग विचार धारा थे फिर भी हमने कटवंदन में काम किया एक बार हमसे अलग हुए लेकिन वो किसी और से नहीं मिले हैं अपने घर ही लोटे हैं तो घर वापसी के लिए कितना दबावड़ा लगया क्योंकि आरोप लग रहे हैं और जेडी आरोप लगा रही है कॉंग्रेस ने राहूल गांधी ने कह दिया कि उनको ती नितिशकुमार जी ने धोखा दिया कांग्रेस ने राहूल जी ने तो देश को धोखा दे दिया भरष्टाचार पर इतना समझोता किया दस सल सरकार रही भरष्टाचार पर सिर्फ कागज फारने से नहीं होगा आपने कागज फार दिया था बिल फार दिया था लेकिन आप राहुल गांदी जी सिर्फ सवाल उठाने के आदी हैं जवाब नहीं उनके पास सवाल तो आप लोग भी उठा रहे थे नितिश कुमार के उपर फिर ये गुर्षिप आने की चाह में सारे सवाल छूट कैसे गए हम लोगों ने कभी भी नितिश कुमार की केडिबिल्टी पर उनकी इमानदारी पर उनकी छमता पर सवाल नहीं उठाए विपक्ष में रहते हुए भी हमने नितिश कुमार जी की इमानदारी पर कभी सवाल नहीं उठाए बिहार के कारकरता को सबको ये लगता था कि नितिश कुमार जी और जो बीजेपी का कटवंदन था हमने उनको गए थे तब भी हमें लगता था कि यह गलत छोड़ कर गए तो सही जगा आए तो इस्टेप गए थे वापिस हम लोगे साथ आज बहुमत साबित करना है क्या नितीश कुमार बहुमत साबित कर पाएंगे लिए बहुमत साबित हो ही गया एक 122 विधायक हमारे साथ 132 विधाय साथ है अरजेडी तो दावा करने में आरजेडी को कौन रोक सकता है अधांत कंगन को आरसी क्या अभी देखिएगा साबित कर देंगे बहुमत 132 विधायकों का समर्थन है कोई शक शुभा किसी को नहीं होना चाहिए बिहार नरंदर मोदी और नितीश कुमार और सुशिल मोदी के नितरत में आगे बढ़ेगा बिहार फिर से नंबर वन राज की तरफ आगे अगरसर होगा बिहार में तरक्की करके देखाएंगे बिहा से बार के नौजवानों को बिहार से बाहर नहीं जाना पड़ेगा क्योंकि नब्वे के बाद पहली बार केंदर और राज में एक ही दल की सरकार है किया उनकी स्थिति बहतर हो गई है जाइए 36 क्या बहतरीन राज है जाइए मत-प्रदेश जाइए गुजरात जहां जहां बीजेपी करा जाज महारास्ट में कितना काम हो रहा है तो केंदर की जो योजना है और जो राज की योजना है आप दोनों मंत्री मिलकर बैठेंगे और बिहार की तक्दीर और तस्वीर को सवारेंगे कई माफिय की स्वाल दरा। विहार में आपकी सरकार सब से ज़्यादा और सबसे ज़्यादा गरीबी तो यहीं की किसानों um अभी सरकार बन गई है और निषि कुमार जी नैंदर मोदी जी मिलकर बिहार की तखदीर को को बनाएंगे किसानों की चिंता करेंगे क्या कोई special package आने वाला है बिहार के लिए नरेंद्र मोदी ने परसनली ट्वीट करके नितीश कुमार को बधाई दी बिहार का special package ही है भाजपा जदियू की दोस्ती यही special package है क्या RJD और Congress के कुछ विधाय को कोवी के भी तोड़ तूट के आने कि आपके साथ सम्हौना है क्या बादचीत हो रही उनके साथ हमारे यहां तो संख्या हमारे प्रियाप थे और हमने किसी को अप्रोच नहीं किया है किसी को तोड़ने में हम यकिन नहीं रखते कोई खुद ही मंत्री हैं आरोप लगाने की प्रक्रिया जारी रहेगी या करवाई भी होगी करवाई हो रही है और अब बिहार के विकास में जुट गए जिस वक्त शुशिल मोदी जी नितिश कुमार जी ने ओथ लिया है उसी वक्त से वो बिहार की तरक्की के रास्ते पर बढ़ाने के मंत्री मंडल का क्या स्वरूप होगा अगर कुछ बता सके अगर आपको कोई जानकारी हो इस बारे में मंत्री मंडल का स्वरूप बनेगा पहले विश्वासमत प्राथ होगा फिर दोनों नेता बैठेंगे अपने अपनी पार्टी से विचार करके मंत्री मंडल का विस्तार कि बीजेपी अमिट शाह नरेंद्र मूदी का अगला निशाना कौन सा राज्य है किस राज्य पर बीजेपी की नजर है देखिया हमारा एक ही टार्गेट है बरस्टा चार मुक्त भारत कांग्रिस मुक्त भारत हिमाचल हम जीतेंगे करनाटक जीतेंगे उसके बाद भारत के नक्षे पर कहीं पर भी आपको पंजे का निशान दिखेगा नहीं मतलब हिमाचल और करनाटक में भी प्रक्रिया शुरू हो चुकी और जल्द ही परिणाम देखने को मिलेंगे चुनाओ है ना चुनाओ लड़के जीतेंगे और करनाटक में करनाटक में भी चुनाओ चालत यहां पर बने प्रधान मंतरी ने बढ़ाई दे नितीश कुमार को देश के प्रधान मंतरी को एक राज्जी के राजनीति जग गया है कि अब दिली से जो कास की धारा बहेगी उसको गाउं गाउं में पहुंचाने में बिहार की सरकार काम करेगी ये बताए ये नितीश कुमार को अपोजिशन का लीडर बोला जा रहा था 2019 में नरेंदर मोदी के खिलाफ खड़ा करने की भी कोशिश थी लेकिन अब खतम हो चुका है सब कुछ ये बताए ये 2019 की बीजेपी की रह आसान हो गई जो भी विपक्ष के नेता हूं वो ये मान लें कि कांग्रेस कभी नितृत देने वाली नहीं है राहुल गांदी को चुनाव हारने के बहुत सारे शौक हैं हर चुनाव वो हारी रहे हैं इस बार भी जहां जहां हिमाचला करनाटक में भी वो हारेंगे ही और दो हजार उनीस में तो कोई चांस नहीं है दो हजार उनीस में तीन चौथाई वहुमत लेकर नरेंदर मोदी देश की प्रधान मंतरी बनेंगे तो सुना आपने बीजेपी के प्रवक्ता शाहनवाज हुसेन देखिए डीने में गड़बड़ी से लेकर सकता के लोभी तक जितने भी बयान थे उस पर कोई जवाब जाहिर सी बात है शाहनवाज हुसेन दे भी नहीं सकते हैं लेकिन गोर करने वाली बात यह है कि 2017 में 2020 का जिक्र करने की जरूरत शाहनवाज हुसेन को आज क्यूं पड़ी क्यूं ये कहना पड़ा कि 2020 में भी जो इंडिये है बिहार में उसके सीम का चहरा नितिश कुमार ही होंगे और इसका आज के जो बहुमत का टेस्ट हो रहा है नितिश कुमार की नई सरकार का उसके लिहाज से कितना महत्फ है